तो ओवर थिंकिंग से बचना है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ अपने को टाइम टेबल इतना टाइट रखना है, अपना टास्क इतना ज्यादा रखो कि टाइम आपके पास कम पड़ जाए, फिर दूसरे दिन अपन को सेम टास्क से शुरू करें और टास्क उसको फिल करो, टाइम अपने पास कम रहना चाहिए। ओवर थिंकिंग दोस्तों से, गॉसिपिंग, नेगेटिव टॉकिंग, इन सबसे अपने को बचना है। मैं आपको दो लाइनें सुनाता हूं। गिरते हैं सह सवार ही मैदान जंग में, गिरते हैं सह सवार ही मैदान जंग में, वो तिफ्ल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। तो अपने को हिम्मत बिल्कुल बरकरार रखनी है, क्योंकि हिम्मत मर्दा तो मददे खुद। आपने को पॉजिटिव एटीट्यूड जबरदस्त रखना है, जियो JEE लाइफ स्टाइल अपने को फॉलो करना है। ये सब बातें मैं बोलता रहता हूं my dear friend, ये सिर्फ बोलने की बातें नहीं है, अब वो समय आ गया है जब अपने को वो चीजें फॉलो करना है। मैं आपके साथ हूं my dear friend. आप कमेंट बॉक्स पे लिखिए, आपके पास एक मेरा नंबर है, उस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हो किसी भी तरह की कोई समस्या है। और प्लस आपका Maths में एक जबरदस्त Course चल रहा है, Crash Course, रिकॉर्डेड Course है विथ लाइव मेंटोरशिप। उस लाइव मेंटोरशिप में हफ्ते में एक बार मैं आपसे रूबरू होता हूं, आपके साथ बात करता हूं, आपसे मिलता हूं, वो जूम मीटिंग के थ्रू या ऐप में लाइव क्लास कंडक्ट करके अपन मिलते हैं और अपन एक दूसरे से बात करके आपका जो भी प्लानिंग में कहीं पर भी कोई दिक्कत होती है, और ये पूरा का पूरा Course जाने वाला है अप्रैल सेशन तक my dear friend, और सिर्फ इसकी कॉस्ट है 1499 my dear friends, only 1499। मतलब ये Course चलने वाला है आपका चार महीने, और चार महीने मात्र पांच सौ रुपए पर मंथ भी, अरे पांच सौ रुपए भी नहीं पड़ रहा है, चार सौ, इनफैक्ट चार सौ भी नहीं पड़ रहा है यार, three seventy five rupees per month, three seventy five rupees, मात्र तीन सौ पचहत्तर रुपए पर मंथ का Course है। चार महीने में आपको JEE Mains में कंप्लीट थ्योरी पढ़ाने वाला हूं, लाइव मेंटोरशिप मिल रही है वीक में एक बार, मॉक टेस्ट मिल रहे हैं, पार्ट टेस्ट मिल रहे हैं, चैप्टर टेस्ट मिल रहे हैं, उसके बाद आपको मॉनिटर्ड प्रैक्टिस सेशंस मिल रहे हैं, और कंप्लीट थ्योरीज के बाद 600 से ज्यादा PYQs उसमें अपन ने सॉल्व कर रखे हैं, तो वो सब आपको मिल रहा है। ये आपको गारंटी देता है कि Maths में आप 99 Percentile कवर कर सकते हो, ला सकते हो। इनफैक्ट अपन यहां पर 100 मोस्ट प्रोबेबल प्रॉब्लम्स कर रहे हैं, यहां से भी 100 क्वेश्चंस में से लगभग लगभग 15 क्वेश्चंस अपने को JEE Main 2025 में मिलेंगे, उससे मिलते जुलते या उसके जैसे। तो 100 मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस है, ये आपको लगभग 50 से 60 नंबर की बात कर रहे हैं, 50 से 60 नंबर तक आपको JEE Main 2025 में पहुंचा रहे हैं। लेकिन इसको देखना, इससे रिलेटेड पूरी थ्योरी को कवर करना, उससे रिलेटेड कुछ और PYQs को सॉल्व करना, तब आपकी तैयारी होती है पूरी फोड़ू वाली, राइट। तो फोड़ू PYQ सीरीज में अपन आज करने जा रहे हैं vectors एंड 3D में next four questions, question number 17 to question number 20। तो मचाते हैं, चलो मिल करके और Maths का डर भगाते हैं, क्वेश्चंस को फोड़ के आते हैं और तेरा ड्रीम JEE पूरा करके आते हैं। चलते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका प्रॉब्लम।
देखो क्या बोल रहे हैं, three vectors A B and C such that C is coplanar with A and B. तो इसका मतलब जो सी वेक्टर है, अगर मैं आपसे बोलूं जो सी वेक्टर है वो ए बी के कोप्लानर है, तो ए और बी तो ब्रैकेट के अंदर आ जाएंगे। और क्या बोल रहा है, B is perpendicular to C, B is perpendicular to C, तो आप उल्टा पढ़ो, C is perpendicular to B, तो C जो है वो B के परपेंडिकुलर है, तो B के परपेंडिकुलर कर दिया। और क्योंकि इसके मॉड्यूलस के बारे में अपने को नहीं पता है तो एक लैम्डा से मल्टीप्लाई कर दिया। This is your perfect method. अब देखो इसमें कहीं कोई लफड़ा नहीं है, कितने आसानी से आपने प्रॉब्लम को सॉल्व किया है, राइट। अब देखो यहां पर अगर इसको ओपन करना होता तो अपन ओपन कर सकते थे, भाई सी वेक्टर लैम्डा मैं आगे ले आता हूं, कोई बात नहीं, पास वाला वेक्टर पहले आएगा, तो समथिंग इनटू पास वाला वेक्टर माइनस समथिंग इनटू दूर वाला वेक्टर, राइट। ऐसे अपन ने लिख दिया। अब ए के अलावा कौन है भाई, ए और बी है, तो इसका मतलब देखो अपन क्या करते हैं, ए अपन ने लिखा बी डॉट बी आएगा, क्या आएगा दोस्त, ठीक है, बी डॉट बी। अब इसमें समझना आ रहा है ना, यहां पर एक्चुअली तीसरा वेक्टर है ना सी है, मान लेते हैं, ये कुछ अलग मतलब सेम वेक्टर रखा है ना, इसलिए लफड़े मत कर देना। तो B dot B into A vector होता है, B dot B into A vector, right, और आएगा B dot A, B dot A into B vector, okay. अब देखो क्या बोल रहा है, where A vector is given, B vector is given, then the value of mod of A plus B plus C. तो देखो ए अपने को दिया हुआ है, बी अपन को दिया है, सी अपन को निकालना है। तो सी निकालने के लिए आपको एक कंडीशन और दे रहा है, A dot C equal to seven. तो ये जो कंडीशन है ना my dear friend, ये आपको लैम्डा निकालने में मदद करेगी। A dot C equal to seven जो है ये लैम्डा निकालने में मदद करेगी। तो आप क्या करो भाई, ठीक है, मॉड भी आपको पता है, देखो ये क्या आ रहा है एक बार चेक कर लेते हैं। तो C equals to lambda times mod B square, तो मॉड बी स्क्वायर कितना आ रहा है देख रहे हैं यार, तो मॉड बी अगर अपन निकाले तो यहां से mod B square equals to आ रहा है five, right, mod B square equal to five आ रहा है। तो five into A vector, A क्या है my dear friend, minus I cap plus J cap plus K cap. बिल्कुल सावधानी हटी दुर्घटना घटी, तो सावधान रहिए, सतर्क रहिए, है ना, और मजा मचाते रहिए। और बी डॉट ए क्या है dear friend, B dot A अगर अपन निकालें तो इन दोनों का डॉट कर लो, डॉट कर लेते हैं भाई। तो B dot A equals to minus two, minus two खटा, है ना, और जे के साथ क्या होगा जीरो, क्योंकि जे कैप यहां पर नहीं है, ओके। और के कैप, के कैप क्या होगा वन, ओके। तो माइनस टू प्लस वन, ठीक है, इक्वल्स टू आ गया माइनस वन। तो यहां पर दोस्त माइनस वन आ रहा होगा, तो अपन माइनस वन पुट कर देते हैं। बी, बी वेक्टर की वैल्यू पुट कर देता हूं, two I cap plus K cap, कहीं कोई लफड़ा नहीं है, ओके। तो ये अपने पास सी आ गया। अब क्या करना है भाई, ए से डॉट कर लो, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो और A dot C equal to seven कर लो। तो A dot C equals to seven अपने को सॉल्व करना है ना। तो यहां से देखो जी, ठीक है, लैम्डा तो अपन के पास बाहर आ जाएगा, लैम्डा को बाहर ले लो, है ना, कोई फर्क नहीं पड़ता यार। ए डॉट सी, सी का मॉड्यूलस है, मतलब सी के मॉड में लैम्डा रोल प्ले कर रहे हैं, तो लैम्डा तो बाहर कर लेते हैं। और ए अपने पास दिया है, अपन एक बार थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं ना, इसको एक स्टेप आगे सिंप्लीफाई करते हैं। तो लैम्डा इंटू सी देखो माइनस फाइव आई कैप और प्लस टू आई कैप है ना, प्लस टू आई कैप, तो यहां से आ जाएगा माइनस थ्री आई कैप, है ना। एक बार कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, ध्यान से रखना, है ना। फाइव जे कैप और फाइव जे कैप, है ना, जे कैप उसमें है नहीं तो फाइव जे कैप आ गया, राइट। और के कैप देखो फाइव के कैप आ रहा है और यहां से कितना आ रहा है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस के कैप, तो प्लस सिक्स के कैप, है ना, सिक्स के कैप। और जब आप ए डॉट सी करोगे तो ए डॉट सी कितना आएगा भाई, देखना चेक करना भाई, थ्री अपन के पास आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस थ्री आ गया, थ्री प्लस ठीक है फाइव आ रहा है और फाइव प्लस सिक्स आ रहा है, राइट। तो यहां से अपन A dot C seven six five eleven plus three, ठीक है, लैम्डा इक्वल्स टू हाफ आ गया। My dear friend lambda equals to half आ रहा है, चेक कर लो यार, लैम्डा इक्वल्स टू हाफ अपने को चाहिए था, लैम्डा इक्वल टू हाफ आ गया। अब आगे तो कर लोगे ना यार, लैम्डा इक्वल्स टू हाफ आ रहा है तो लैम्डा इक्वल टू हाफ यहां पर पुट कर दो, तो यहां से जो सी वेक्टर है वो अपन के पास आ जाएगा हाफ इंटू सेम वेक्टर है ना, ये सेम वेक्टर अपन यहां पर रख देंगे तो हाफ इंटू सेम वेक्टर आ गया। अब अपने को two times mod A plus mod B plus mod C चाहिए। अब कर लोगे ना दोस्त, भाई ए वेक्टर आपको पता है, बी वेक्टर आपको पता है, सी वेक्टर आपको पता है, तीनों को ऐड करके जो A plus B plus C आएगा उसका मॉड्यूलस, तो I cap J cap K cap के टर्म में अपन लिखें तो अपन ठीक है यहां से A plus B plus C अगर अपन लिखना चाहे तो आराम से लिख सकते हैं, देख लेते हैं यार। तो भाई A plus B plus C है ना, A plus B plus C अगर आप लिखोगे, देखना यार, minus I cap two I cap, I cap और आई कैप और minus three by two, I cap आ रहा है और माइनस थ्री बाई टू आ रहा है, राइट। तो माइनस थ्री बाई टू और आई कैप, तो minus half I cap, check करना यार, देख लो भाई, ठीक है, यहां से माइनस का थ्री बाई टू आ रहा है और ये आ रहा है टू और माइनस वन है ना, ऐड करा तो वन आ रहा है, तो one minus three by two, तो माइनस का हाफ आ गया, minus half I cap, right. और प्लस ठीक है अपन के पास क्या आ जाएगा दोस्त, ठीक है जे कैप, जे कैप देखो क्या क्या हो रहा है, जे कैप यहां से वन आया और यहां से आ रहा है फाइव बाई टू, तो सेवन बाई टू आ रहा है, तो सेवन बाई टू जे कैप आ गया, ओके। प्लस के कैप देख लो, के कैप वन आ रहा है, वन प्लस वन टू आ रहा है, और टू और सिक्स बाई टू थ्री, तो थ्री और टू फाइव, तो इसका मतलब फाइव के कैप आ गया, राइट। तो ये A plus B plus C आ गया। अब इसका मॉड्यूलस स्क्वायर चाहिए, तो मॉड्यूलस स्क्वायर जब आप लिखोगे तो ये अपन के पास आ जाएगा भाई two into two into modulus का स्क्वायर, राइट। तो टू इंटू मॉड्यूलस स्क्वायर जब करोगे तो one by four plus forty nine by four है ना, forty nine by four plus five का हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, राइट। ऐसे तो करते हैं भाई, मॉड्यूलस अगर X I cap plus Y J cap plus Z K cap चाहिए तो मॉड्यूलस स्क्वायर क्या होता है, X square plus Y square plus Z square. तो X square plus Y square plus Z square रख दिया अपन ने, फोर्टी नाइन प्लस वन कितना आ रहा है फिफ्टी, फिफ्टी बाई फोर कितना आ रहा है दोस्त? 50, 50, और यहां से चलो मल्टीप्लाई करते हैं 150, 150 बाई 2, ठीक है, 75 is your perfect answer, right. 75 अपने पास आंसर आया, तो 75 इज योर करेक्ट आंसर। तो बिल्कुल छोटा पता कैलकुलेशंस है, नथिंग एल्स। देखो कॉन्सेप्ट तो यहीं पर बस दम तोड़ दिया था, ये कॉन्सेप्ट है भाई, ये कॉन्सेप्ट था, this is concept, this is tip कि कैसे प्रॉब्लम को टैकल करना चाहिए। फिर आपने फॉर्मूले को ओपन किया, फिर उसके बाद सिंपल कैलकुलेशंस है, सिंपल मजदूरी है, नथिंग एल्स, राइट। तब देखो अपन ठीक है एक, अ, और देखते हैं क्वेश्चन। तो देखो जी ठीक है, let A B and C be three non zero vectors, B dot C. देखो एक चीज और बताता हूं आपको, कई बार ना ऐसे चार वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट रख देता है, कई बार चार वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट आपके पास रखेगा, राइट। तो अगर फोर वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट दिया है तो मैं आपको एकदम सिंपल तरीका बताता हूं, सिंपल तरीका। कहीं पर भी रखा है ना my different, A cross B dot है ना, ये टिप, ये भी टिप नंबर 1 है मान लेते हैं, और ये टिप नंबर 2 है, है ना, ये टिप नंबर 2 है। तो ये टिप इसीलिए इस, इसी यहीं पर लिख दे रहा हूं एक साथ, जिससे कि आपको रिवाइज करने के लिए जब आप नोट्स देखो तो आपको दोनों चीजें एक साथ मिल जाए। इसको ना टू बाई टू ऑर्डर के डिटरमिनेंट में सजा लिया करो। तो लिखा, लिखना कैसे, ए डॉट सी, ए को सी से डॉट करो और ए को डी से डॉट करो। तो ए डॉट सी और ए डॉट डी, क्लियर है ना भाई, कितना आसान हो गया। देखो ए, ए को सी से डॉट किया, ए को डी से डॉट किया, दोनों को सजा दिया, A dot C A dot D, B को सी से डॉट किया, बी को डी से डॉट किया, तो भाई बी डॉट सी है ना और बी डॉट डी, क्या बात है, आंखों में चमक, आहा हा, मजा आ गया, मजा आ गया। बस इतना सा याद रखो। और होता कैसे ये मैं वो भी बता देता हूं यार, अगर आप जानना चाहते हो कि सर ये कमाल कैसे होता है, तो ये कमाल होता है बाय डिफरेंट। अपन क्या करते हैं, डॉट अक्रॉस को रिप्लेस कर सकते हैं, डॉट अक्रॉस को रिप्लेस कर सकते हैं। ये एसटीपी की प्रॉपर्टी होती है, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट की प्रॉपर्टी होती है, है ना, स्केलर्स ट्रिपल प्रोडक्ट की प्रॉपर्टी होती है कि कहीं पर अगर A dot B cross C लिखा है तो it is equals to A cross B dot C, and both are equals to, and both are equals to box ABC, है ना, बॉक्स एबीसी ऐसे लिख देते हैं, राइट। तो ये डिटर्मिनेंट से डिफाइन होता है, आपको पता है ना, this is equals to nothing but delta. Delta कौन सा वाला, कोप्लेनर वेक्टर्स वाला, जिसमें फर्स्ट रो कौन आएगा, ए के स्केलर, सेकंड रो कौन आएगा, बी के स्केलर, सी कौन, थर्ड रो कौन आएगा, सी के स्केलर्स, और वहां पर डेल्टा इक्वल टू जीरो करके वेक्टर्स के कोप्लेनर होने के लिए अपन एक डेल्टा निकालते थे, लीनियरली डिपेंडेंट होने के लिए एक डेल्टा अपन निकालते थे। एसटीपी स्केलर्स ट्रिपल प्रोडक्ट के लिए भी वही डेल्टा काम आता है, इसलिए इस डेल्टा में कोई भी नई बात नहीं है और इसको आउट ऑफ द सिलेबस कहना सिर्फ फॉर्मूले को आउट ऑफ द सिलेबस कहना is not good, right. Volume of parallelepiped अगर कोई बोलता है तो मैं बोल सकता हूं कि भाई आउट ऑफ द सिलेबस है, क्योंकि वो एसटीपी का एप्लीकेशन है। लेकिन ये लीनियरली डिपेंडेंट कोप्लानर वेक्टर्स ये सब आपके सिलेबस में है और वो actually A dot B cross C बनता है, A cross B dot C बनता है, बॉक्स ए बी सी बनता है। तो इसको आउट ऑफ द सिलेबस मत बोलो भाई, क्या जरा सा, जरा सी बात है यार। JEE Main प्रॉब्लम पूछ लेगा अपन, हाय तौबा हाय तौबा करते रहेंगे, सुनने वाला अपनी कोई है नहीं। चैलेंज करने के लिए क्वेश्चन 200 रुपए चाहिए होते हैं, कितना क्या होगा। इसलिए अपने को छोटी छोटी चीजें जो अनुभव के आधार पे मैं आपको सिखा रहा हूं, please don't ignore them, right. तो अपन ठीक है, यहां पर छोटा थोड़ा सा ज्यादा पढ़ लो, कम मत पढ़ो, मेरा कहने का मतलब। तो देखो क्या होगा ना यार दोस्त, कि अपन A cross B dot C cross D, तो चार वेक्टर्स का डॉट वगैरह अपने को आता नहीं है, मतलब अपन को चार एक वेक्टर्स का डॉट, चार वेक्टर्स का क्रॉस, ये सब नहीं आता है, तीन वेक्टर्स का आता है। तो अपन क्या करते हैं, डॉट क्रॉस को इधर उधर कर लेते हैं। तो ये आ जाएगा भाई, इसको आप लिख सकते हो ए डॉट है ना B cross C cross D, ऐसे लिख दिया, राइट। तो भाई ए डॉट अपन ने क्या करा, डॉट को इधर ले गया, क्रॉस को उधर ले गया। तो अब ये जो वीटीपी का फॉर्मूला, ये जो आपने करा है, ये जो वीटीपी का फॉर्मूला करा है, वीटीपी का फॉर्मूला यहां पर अप्लाई कर दो। तो B dot D into C minus B dot C into D आएगा, और फिर ए से डॉट करोगे तो यही आ जाता है A dot C into B dot D. जब आप सॉल्व करोगे तो A dot C into B dot D, my friend, minus ओहो B dot C into A dot D. क्या बात है, क्या बात है ना, मजा आ रहा है भाई। ओके, तो अपन ने क्या करा यार, डिटरमिनेंट को सॉल्व करने के this into this minus this into this. Okay my dear friend, मुस्कुरा दो, कीप ऑन स्माइलिंग, राइट। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और व्यस्त रहो, स्वस्थ रहो और जीवन में मस्त रहो। क्लियर? तो अपन आ जाते हैं भाई, ठीक है, एक दो क्वेश्चन और देखते हैं। ये जो क्वेश्चन कर रहे थे अपन, तो देखो जैसे आपने देखा A B C be non zero vector such that, ये पहला चीज दिया B dot C equal to zero, right. A cross B cross C, ये देखो फिर से वीटीपी का फॉर्मूला लगा रहा है। क्या लगा रहा है? वीटीपी का फॉर्मूला लगा लेंगे अपन। D be a vector such that, so ये वीटीपी का फॉर्मूला दिया है और ये vector such that B dot D equal to A dot B, है ना, ये सब दिया हुआ है एक्चुअली, राइट। तो देखते हैं क्या क्या दे रखा है। तो A cross B cross C, वही अपन फॉर्मूला लगाएंगे भाई पास वाले वेक्टर को, A cross B cross C, A cross B cross C, right. इसे कैसे, कैसे ओपन करते थे यार, कैसे बताओ यार जल्दी से कि भाई समथिंग इनटू पास वाला वेक्टर माइनस समथिंग इनटू दूर वाला वेक्टर, राइट। तो यहां से ठीक है, दूर वाला वेक्टर कौन है भाई जल्दी से बता दो। दूर वाला वेक्टर है सी, दूर वाला वेक्टर है सी, राइट। तो पास वाला वेक्टर कौन है, बी। तो समथिंग इनटू पास वाला वेक्टर माइनस समथिंग इनटू दूर वाला वेक्टर। तो यहां से आ जाएगा भाई बी के साथ ए डॉट सी। वैसे तो अब आपको समझ आ रहा होगा A dot C into B vector minus A dot B into C vector, right. तो यहां से A dot B into C vector आ गया, ओके। अब इसको कंपेयर कर लो भाई, ये जो अपने को दिया है बी माइनस सी बाई टू गिवन है। तो यहां से जब कंपेयर करोगे, क्योंकि आपको पता है दिस इज इक्वल्स टू क्या होगा भाई, ये इक्वल्स टू अपने पास आ रहा होगा, है ना। अगर मैं इसको ओपन करूं, है ना, इसको अगर ओपन अपन करें तो ये इक्वल्स टू आपको पता है कैसे लिखोगे यार भाई, वही अपने को लिखना पड़ेगा भाई A dot C A dot D, right. और माइ ये माइनस वाला जो आएगा वो फिर आ जाएगा भाई यहां पर second row B dot C into B dot D, right. तो अब देखो क्या क्या दिया है, बी डॉट सी दे रखा है, ये इक्वल टू जीरो दे रखा है, राइट। तो ए डॉट डी की जरूरत नहीं है क्योंकि मल्टीप्लाई होकर के जीरो हो जाएगा। ए डॉट सी अपने को चाहिए, तो देखो A dot C equal to कहां से क्या आ रहा है, कंपेयर करोगे तो A dot C equal to half आ गया। बी का स्केलर देखो, बी का स्केलर क्या है, हाफ, बी का स्केलर यहां पर हाफ है, तो कंपेयर कर लिया। और नेक्स्ट अपन को दिया है भाई A dot B, A dot B equals to minus है, यहां भी माइनस है, सी का स्केलर ए डॉट बी है माइनस के साथ, यहां पर माइनस हाफ है, तो it would be also equal to half. तो अब अपन खटाक से वैल्यू पुट कर सकते हैं, कहीं कोई लफड़ा नहीं है, वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो अपन जब इसकी वैल्यू पुट करेंगे, इसकी जब वैल्यू पुट कर रहे होंगे तो क्या क्या आएगा जल्दी से बोलो भाई, A dot C equal to half आ जाएगा, A dot C equal to half, A dot D और B, A dot B equal है, ए डॉट डी, अच्छा ए डॉट डी की जरूरत नहीं है ना, ए डॉट डी की जरूरत नहीं है, ए डॉट डी अपने को दे रखा है क्या, नहीं दे रखा है, ओके। तो B dot C equal to zero अपने को दिया हुआ है, तो ए डॉट डी की अपने को जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि माइनस के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, और B dot D equal to A dot B है, तो ए डॉट बी जो है हाफ है, तो ये भी हाफ अपन के पास आ गया। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे ना तो ये इक्वल्स टू वन बाई फोर आ जाएगा, तो one by four should be your answer, one by four should be your answer, तो फोर्थ वाला आंसर होगा, राइट। तो मेरे ख्याल से बहुत आसान था क्वेश्चन, कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, आराम से सॉल्व हो रहा है, बस और बस अपने को थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए। तो नॉलेज बढ़ाने के लिए ही अपन ने टिप वन टिप टू किया, राइट। तो दो टिप्स अपन ने की है जिससे कि इस तरह के खतरनाक वाले प्रॉब्लम्स को भी अपन कर सके, और अल्टीमेटली बाद में JEE Advanced में तो काम आने वाला है ही यार, भाई JEE Advanced में तो काम आएगा ही सब कुछ, JEE Advanced में कुछ भी नहीं हटा है, राइट। JEE Advanced में तो फिर अपने को थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा करना ही पड़ता है, ओके। एनीवेज, तो JEE Main के लिए भी काम आएगा, JEE Advanced के लिए भी काम आएगा। अब देखो ये कितना खतरनाक क्वेश्चन रखा हुआ है, इतना खतरनाक एक्सप्रेशन देखो यार, ये कितना बढ़िया वाला एक्सप्रेशन रखा है। ये जो एक्सप्रेशन है ना माय डियर फ्रेंड, ये प्रॉब्लम की जान है। और फिर दूसरा एक्सप्रेशन इसकी वैल्यू पूछ रहा है, इसकी वैल्यू पूछ रहा है, और दे क्या रखा है, ए दे रखा है, लैम्डा फंसा रखा है, बी भी दे रखा है लेकिन लैम्डा फंसा रखा है, क्लियर। तो देखो प्रॉब्लम्स में हर टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करने की अपने को प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो मैंने आपसे क्या बोला माय डियर फ्रेंड, कि जितने क्वेश्चंस मैं कर रहा हूं वो पेन पेपर लेकर के आपको खुद भी करने हैं, राइट। तो जितने भी क्वेश्चंस मैं करूंगा क्लास में उतने सारे क्वेश्चंस पेन पेपर लेकर के एक एक स्टेप आपको करना है, एक एक स्टेप अप टू आंसर। नहीं तो भाई साहब JEE Main ऑब्जेक्टिव एग्जाम है, JEE Advanced objective exam, subjective नहीं है कि आपको स्टेप मार्किंग हो जाएगी। जब तक आप आंसर तक नहीं पहुंचोगे तब तक आप प्रॉब्लम में मार्क्स स्कोर नहीं कर पाओगे। तो आपको अप टू आंसर सॉल्व करने की प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो डरना नहीं है माय डियर फ्रेंड, प्रॉब्लम को अप टू आंसर सॉल्व करना है। चलो जी थोड़ी देर के लिए अपन देखते हैं भाई, ये एक वेक्टर है, ये दूसरा वेक्टर है और ये तीसरा वेक्टर है। ओके, तो अपन कह सकते हैं भाई कि इन दोनों का क्रॉस, अगर मैं थोड़ी देर के लिए इसको x बोल दूं, इसको y बोल दूं, इसको z बोल दूं, तो एक तरीके से ये वीटीपी टाइप दिख रहा है। क्या दिख रहा है माय डियर फ्रेंड? वीटीपी। तो वीटीपी को अगर अपन ओपन करते हैं तो कैसे आएगा भाई, z बाहर है तो पास वाला वेक्टर, अ, y होगा, तो अपने पास आ जाएगा भाई z dot x into y vector, right, minus अपन के पास आ रहा होगा, चेक करिएगा प्लीज, अपने पास आएगा भाई z dot y vector into x vector, यही होगा ना भाई। तो ये इक्वल्स टू अपने पास आ गया। अब आप इसकी वैल्यूज को पुट कर दो, तो वैल्यूज को जब पुट करोगे तो ये इक्वल्स टू अपने पास आएगा भाई, ठीक है। देखो z डॉट x, तो अपन के पास आ रहा है भाई a plus b dot a minus, check करिएगा भाई z डॉट x बोल रहा है, राइट। तो z डॉट x अगर अपन बोले तो a plus b my dot a minus b आ गया, क्या सही है ना भाई? ओके, तो भाई ठीक है, यहां से आ रहा है z डॉट x, तो z ये है, डॉट x अपन ने ये किया तो ये अपन के पास आया, दिस इज डॉट और इनटू किसके साथ है, y के साथ। तो y क्या है भाई, a cross b। Okay my dear friend, right. अब उसके बाद क्या रहा है, z डॉट y, तो z डॉट y समझना, तो ये a माइनस बी जो है ना ये ab के प्लेन पर है। दिस इज, और बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं यार, दिस इज प्लेन है ना, this vector lies on plane of AB, right, AB के प्लेन पर है। और ये जो ए क्रॉस बी है, this is perpendicular to A and B, समझ आ रहा है? तो जब आप इन दोनों का क्रॉस करोगे, जैसे आपने बोला कि सॉरी डॉट करोगे, जब z डॉट y लिखोगे तो this is equal to zero. मतलब अब मैं ये कह सकता हूं कि जो z वेक्टर है that is on the plane, है ना, on the plane of A vector and B vector, Z जो है, है ना, A माइनस बी है। मैंने सिखाया था ना यार, lambda A plus mu B, lambda A plus mu B last turn पे किया था, lambda A plus mu B कहीं रखा है तो ऑन द प्लेन, और ए क्रॉस बी रखा है, टिप वन टिप टू करके देखना यार स्टार्टिंग में, है ना, प्रोफाइल वन प्रोफाइल टू क्रॉस के केस में, क्रॉस प्रोडक्ट में प्रोफाइल वन प्रोफाइल टू देखोगे तो वहां पर मैंने यही लिखा था कि lambda A plus mu B कहीं दिया है तो ए बी के प्लेन पर होगा, और अगर ए क्रॉस बी दिया है जैसा कि वाई दे रखा है तो वाई वेक्टर जो है that is perpendicular to plane perpendicular to plane containing A vector and B vector. तो जो y डॉट z होगा या z डॉट y होगा तो ये जीरो है, तो इसको उठा करके जीरो रख दो। देखो कितनी ब्यूटीफुली इस टर्म से अपन ने इस, इस, इस कॉन्सेप्ट से इस टर्म को कितना हल्का कर दिया माय डियर फ्रेंड, कितना हल्का कर दिया, राइट। सो यही है कॉन्सेप्ट। इसीलिए मैं बोलता हूं जब कॉन्सेप्ट होगा तगड़ा तो नहीं होगा कोई लफड़ा, राइट। और इसीलिए मैंने छोटे-छोटे पॉइंट्स आपको प्रोफाइल मार्क करके लिखाए हैं, क्योंकि हर चीज जो मैंने आपको सिखाई है कहीं ना कहीं प्रॉब्लम में यूज होगी। और मेरी, अ, मेरा जो एक्सपीरियंस है या जो मेरी कहना चाहिए जो, अ, मेरी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी जो जिम्मेदारी है, वो उन सारे पॉइंट्स को क्वेश्चन में यूज करके दिखाना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और इसके बाद आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको याद रखना और एग्जामिनेशन में JEE जब में जब क्वेश्चन आए तो उसमें अप्लाई करके क्वेश्चन को फोड़ करके आना, राइट। और अगर हम दोनों अपनी अपनी जिम्मेदारियां अच्छे से निभाते हैं तो माय डियर फ्रेंड आपका जो सपना है, जो JEE आपका ड्रीम है, उसको पूरा होने से कोई नहीं रोक सकता, राइट। क्योंकि मेरी सक्सेस भी आपकी सक्सेस है। एक्चुअली आपकी सक्सेस मेरी सक्सेस है, आपकी सक्सेस आपके पेरेंट्स की सक्सेस है, आपकी सक्सेस ही आपकी सक्सेस है। तो सभी लोग मिलकर के आपकी सक्सेस के लिए काम कर रहे हैं, तो आप सक्सीड होइए और हम सबको सक्सेसफुल बनाइए, राइट। तो देखो अब A dot A plus B dot A minus B, तो mod A square minus mod B square आ गया। आसान हो गया ना यार, अब तो, अब तो क्या ही बचा है, mod A square minus mod B square और A cross B. This is what the expression is, this is what the expression is, right. और ये एक्सप्रेशन पूरा का पूरा दिया है eight I cap minus forty J cap. अरे बिल्कुल डरना नहीं है दोस्त, डर के आगे जीत है, डरना मना है भाई, डरना मना है, राइट, गिव अप नहीं मारना है। तो देखो जी ठीक है, हाँ मॉड ए स्क्वायर कितना है, मॉड ए बताओ भाई जल्दी जल्दी जल्दी, mod A, mod A equals to, check करते हैं यार, मॉड ए ऐसे ही कर लेते हैं यार, यही कर लेते हैं ना, बहुत आसान सा ही तो है। मॉड ए स्क्वायर चेक करते हैं, मॉड ए स्क्वायर क्या हो रहा था, लैम्डा स्क्वायर है ना, lambda square plus four plus nine, lambda square plus four plus nine और माइनस के साथ मॉड बी स्क्वायर क्या आ रहा होगा भाई, वन माइनस, एक्चुअली प्लस होगा ना ये प्लस तो, लेकिन माइनस लगा है बाहर तो सब माइनस में आएंगे, माइनस लैम्डा स्क्वायर और माइनस का फोर, राइट, और A cross B equals to same term है ना, ये आ जाएगा, राइट, ये सेम टर्म अपने पास आ रहा होगा। तो जब आप सॉल्व करोगे देखो lambda square lambda square cancel हो गया, नाइन प्लस फोर थर्टीन आ रहा है, थर्टीन और माइनस एट आ रहा है, तो यहां से आ गया माय डियर फ्रेंड एट, एट से डिवाइड कर देता हूं, तो ये भाई A cross B equals to simplify होकर के एट से डिवाइड कर दे रहा हूं, यहां पर एट बच रहा है, एट से डिवाइड कर रहा हूं, तो आ जाएगा I cap minus five J cap minus three K cap, this is your A cross B.
राइट। अभी ए क्रॉस बी आ चुका है, अब अपने को लैम्डा चाहिए, तो अब लैम्डा के लिए तो यार ए क्रॉस बी करना पड़ेगा, राइट। अब ए क्रॉस बी कर लो, तो मैं आपको थोड़ा सा सॉल्व दिखा देता हूं कि भाई ए क्रॉस बी करने का क्या है। I cap J cap K cap लिखोगे, ए के, ए के स्केलर्स फर्स्ट रो में, बी के स्केलर सेकंड रो में सॉल्व करके जब आप इसको, इसको सॉल्व करोगे लैम्डा के टर्म में आएगा, इसको सॉल्व करोगे तो ये अपन के पास आ रहा है, राइट। और इसको आई माइनस फाइव ये लिखा है ना आपने, I minus five J minus three K cap, इससे कंपेयर कर लो, इससे कंपेयर कर लो, तो यहां से लैम्डा इक्वल्स टू वन आ जाता है, right. Lambda equal to one आ गया। अब लैम्डा इक्वल्स टू वन आप यूज कर लो, तो यहां से माय डियर फ्रेंड जब सॉल्व करोगे, है ना, इसको अगर अपन आगे बढ़ाएं तो भाई ठीक है, इसको जब आप सॉल्व करोगे ना, इसको जब अपन सॉल्व करते हैं तो लैम्डा इक्वल टू वन है, लैम्डा इक्वल्स टू वन है। उसके बाद कह रहा है A plus B cross A minus B, A plus B cross A minus B, right. तो ए प्लस बी क्रॉस, ऐसे अपन सॉल्व करें, A plus B cross A minus B, A minus B whole square, right. Lambda तो वन था, लैम्डा को खत्म कर दिया, तब उसमें कुछ नहीं, कुछ दम नहीं है, आप चेक कर लो। देखो ए क्रॉस ए जीरो होगा, बी क्रॉस से आएगा, तो फर्स्ट टर्म आ रहा होगा बी क्रॉस ए, राइट। ए से क्रॉस कर रहा हूं, ए क्रॉस ए जीरो, बी क्रॉस है, राइट। माइनस के साथ आएंगे minus B, minus A cross B, minus A cross B और बी क्रॉस बी जीरो हो जाएगा, राइट। तो यहां से आ जाएगा भाई four times mod of A cross B whole square, right. तब ए क्रॉस बी जब आप निकालोगे तो देखो A mod of A cross B कितना आ रहा है, वन प्लस ट्वेंटी फाइव प्लस, ठीक है, अगर मैं mod of A cross B की बात करूं तो it is equals to four into one plus twenty five plus कितना, नाइन, ओके। तो नाइन ठीक अपन के पास आ गया भाई, ट्वेंटी फाइव प्लस नाइन कितना आ गया भाई, thirty four plus one thirty five, thirty five into four one forty. तो one forty should be your answer, one forty should be your answer. और ये तीनों क्वेश्चंस जो मैंने डिस्कस किए हैं, these are really really, uh, difficult category questions. मतलब अगर मैं आपको बोलूं JEE Main के हिसाब से अगर अपन बात करें तो ये JEE Advanced लेवल के क्वेश्चंस और ये JEE मेंस में डिफिकल्ट कैटेगरी के क्वेश्चंस में माने जाएंगे, जबकि अपन बिल्कुल भी आपको खुद दिख रहा होगा कि ऐसा कोई कमाल अपन ने नहीं किया है, ना ही ऐसा कोई स्ट्रगल था, बल्कि उन्होंने ऐसे खुद ही टर्म्स को सजा करके रखा हुआ है कि थोड़ा भी अगर आप मन की आंखें खोल करके काम करोगे तो बहुत सिंप्लीफाइड तरीके से दो पांच लाइन में काम हो जाएगा। बस थोड़ा सा ये जो डिटरमिनेंट वगैरह सॉल्व करना पड़ता है तो थोड़ा सा लेंदी रहता है क्वेश्चन। देखो फर्स्ट है आंसर 140। क्या बोल रहा है देखो, directed line segment. Directed line segment का मतलब होता है लाइन, मतलब लाइन का कोई हिस्सा, पार्ट, राइट। तो directed line segment makes an angle 45 degree 60 degree with x axis and y axis. इसका मतलब कॉस अल्फा कॉस बीटा दिया है, क्या दे रखा है माय डियर फ्रेंड, ये अल्फा दे रखा है, ये बीटा दे रखा है, और x axis y axis respectively and an acute angle with z axis से, ठीक है, गामा। तो इसका मतलब डीआरस पे बात, सॉरी डीसीज पे बात कर रहा है, डायरेक्शन कोसाइंस पे बात कर रहा है। तो इसका अपन ये कह सकते हैं भाई cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma equals to 1। पहली चीज तो ये दे दी। और ये PQ are two points in space, find the projection of PQ on the given line. बहुत आसान हो गया यार। PQ डॉट लाइन के along unit vector divided by, अब देखो मॉड एल कैप करने का जरूरत नहीं है क्योंकि डीसीज दे रखे हैं, तो डायरेक्ट जो प्रोजेक्शन होगा, अगर यहां पर एल वेक्टर होता, अगर उसका कुछ मॉड्यूलस होता तो उसके मॉड्यूलस से डिवाइड करना पड़ता। मैंने बता रखा है ना ए डॉट बी, और जिसके अलोंग प्रोजेक्शन निकालना होता है उसके मॉड्यूलस से डिवाइड करते हैं। लेकिन अगर यहां पर बी यूनिट वेक्टर होता तो it is simply equals to A dot B cap. अगर प्रोजेक्शन निकालना है ना, प्रोजेक्शन की अगर बात करें तो ये प्रोजेक्शन अपने पास है, तो सिंपल प्रोजेक्शन अपन के पास ये आ गया। तो मेरे ख्याल से देखो क्वेश्चन में जो अक्कल लगनी है वो तो आ गई। अब एल कैप अगर वेक्टर की मैं बात करूं तो जो एल कैप वेक्टर होगा आपको पता है भाई किससे बनेगा, डीसी से, cos alpha i cap plus cos beta j cap plus cos gamma k cap, right. और पीक्यू अगर वेक्टर की बात करूं तो पीक्यू वेक्टर अपन बना सकते हैं माय डियर फ्रेंड। तो पीक्यू वेक्टर सारा का सारा जो अक्कल वाला काम है ना, जो कॉन्सेप्ट है वो पहले समझ लो। मजदूरी तो कर ही लेंगे, मजदूरी में क्या रखा है, राइट। तो पीक्यू वेक्टर आप निकाल लोगे क्योंकि पी पॉइंट और क्यू पॉइंट पता है। एल कैप वेक्टर निकाल लोगे क्योंकि cos alpha cos beta cos gamma पता है। कॉस गामा कह रहे हैं भाई नहीं पता है तो निकाल लेंगे ना यार, कॉस है ना, तो ये निकाल लेंगे और पी क्यू वेक्टर निकाल लेंगे। तो पी क्यू वेक्टर अपन के पास क्या रहा, अगर अपन निकालना चाहें तो क्या क्यू माइनस पी करोगे, क्यू माइनस पी तो क्या आएगा भाई five i cap four minus of minus one three minus two plus j cap one minus minus तो प्लस फोर के कैप। चेक कर लेना भाई, ये पी क्यू वेक्टर आ गया। अभी देखो कॉस अल्फा क्या आ रहा है, वन बाई रूट टू का होल स्क्वायर तो हाफ आ जाएगा। Cos square beta, cos beta कितना होता है, कॉस सिक्सटी कितना होता है, हाफ, तो one by four plus cos square gamma, right, equal to one. तो यहां से जब सॉल्व करोगे तो एक्यूट है ना, तो पॉजिटिव लेना है, एक्यूट बोल रहे हैं, क्या बोल रहा है दोस्त, एक्यूट। तो एक्यूट का मतलब पॉजिटिव लेना है, कैसा लेना भाई, पॉजिटिव। तो पॉजिटिव अपन को लेना है, पॉजिटिव ले लो भाई। कॉस स्क्वायर आ रहा है हाफ, एक्चुअली वन बाई फोर आ रहा है, तो cos gamma plus minus half आएगा, प्लस माइनस हाफ आएगा। लेकिन अपन गामा एक्चुअली एक्यूट है तो गामा इक्वल्स टू कितना लेना पड़ेगा, बोलो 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 बोलो, गामा इक्वल टू कितना लेना पड़ेगा, 60 डिग्री। तो गामा भी 60 डिग्री होगा। ओके, तो अपने को कॉस गामा हाफ आ गया। अभी देखो जी एल कैप जो वेक्टर है that is nothing but one by root two I cap plus, check करो भाई, half J cap, half J cap plus half K cap. अब बस P Q P Q dot L cap कर दो, आपका प्रोजेक्शन आ जाएगा। तो प्रोजेक्शन इक्वल टू अगर निकालना चाहे तो बड़े आराम से आ जाएगा हमारे फ्रेंड। तो प्रोजेक्शन अगर अपने को चाहिए तो equal to P Q dot L cap करो, five by root two, five by root two plus half plus, ठीक है कितना आ रहा है भाई, फोर बाई टू, तो फोर बाई टू आ रहा है, चेक कर लो भाई, फोर बाई टू आ गया। ओके, तो अपन जब सॉल्व करते हैं तो ये फोर बाई टू, ये एक्चुअली वो टू होगा, two plus three by two आ रहा है। तो चेक कर लो भाई क्या आ रहा है, बोलो। तो फाइव बाई रूट टू आ रहा है और ये टू आएगा, two plus half five by two होगा, तो फाइव बाई टू, तो ये अपन के पास फाइव बाई टू अपन कॉमन ले लेते हैं, फाइव बाई टू कॉमन ले लो तो रूट टू प्लस वन अपने पास बच जाएगा। तो this would be your perfect answer, first वाला। तो फर्स्ट वाला इज योर आंसर, राइट। चलो जी नेक्स्ट में अपन आ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो मेरे ख्याल से बहुत आसान क्वेश्चन था। तो projection of a line segment on a line, अभी क्या करते थे, projection of a vector on another vector, अभी क्या कर रहे हैं, projection of a line segment on another line. Clear ना भाई? तो ये अपन ने कर लिया, राइट।